डॉक्टर साहब, मैं ये जानना चाहता हूँ, कुछ दिन पहले हमने आपके चक्र एक्टिवेट किए थे, फिर इसके बाद मैंने आपकी Kundalini भी ऊर्ध्व की। हाँ, उस समय मैं पूछ नहीं पाया। हाँ, ज़रा आप साधकों को या इस वीडियो को देखने वाले जिज्ञासुओं को यानी दर्शकों को आप बताएंगे कि क्या जब Kundalini आपकी जागृत होकर के ऊर्ध्व हुई तो कैसी अनुभूति हो रही थी? आपको जो अनुभूति हुई हो बिल्कुल वही उसी के अनुसार बताना कि आपको किस प्रकार की, ताकि दर्शक लोग भी मतलब कुछ समझ सकें कि जागृत होने पर Kundalini की अनुभूति कैसे होती है। क्योंकि आ, कुछ साधकों में भिन्न भिन्न तरह की होती है। कभी कभी तो कुछ साधकों की मेल कर जाती है अनुभूति, मगर कुछ ऐसा भी देखा गया कि उन्हें भिन्न तरह की अनुभूति होती है। जी, आप कुछ बताइए।
जी गुरुजी, मैं बताने का प्रयास करता हूँ।
जी
मैंने कुछ नोट भी किया है क्योंकि अनुभूति धीमे धीमे हुई थी, तो मैं कोशिश करता हूँ कि मैं पूरा समझा सकूँ।
जी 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 जी
तो गुरुजी, सबसे पहले जब आपने जो है वो मंत्र जाप जब आपने शुरू किया तो मुझे मूलाधार पे जो है वो क्षेत्र में थोड़ी सी गर्मी और जलन जैसी महसूस होने लगी।
जी।
और उसके बाद जब ओम का मंत्र जब आप कह रहे थे और ध्यान शुरू किया तो ऐसा लगा कि मूलाधार से वो जलन बढ़ रही है, ऊपर की तरफ बढ़ रही है वो गर्मी, और शायद थोड़ा स्वाधिष्ठान तक आई होगी। उसके बाद थोड़ी देर बाद मुझे ऐसा लगा कि जैसे कोई गति, कोई सर्प जैसी कोई गति जो है कोई मूलाधार से ऊपर कंपन के साथ में कोई जगह जैसे रीढ़ की हड्डी पे बना रही है।
हम्म। अच्छा अच्छा।
बहुत कोई गर्माहट ऐसी नहीं लग रही थी, लेकिन वो जैसे कोई टाइट चीज़ में कोई चीज़ अंदर जो है गर्म करके जो मूवमेंट करके वो जगह बना रही हो।
अच्छा।
फिर उसके बाद गुरुजी धीरे धीरे वो जो है वो ऊपर की तरफ बढ़ी और फिर थोड़ा सा शांत हो गई गुरुजी वो, और थोड़ी देर शांति रही, लगा कि वैसे ही स्थिर हो गई है। फिर अचानक थोड़ा सा जैसे पेट ऊपर की ओर खींचना शुरू हुआ और पेट जैसे अंदर जा रहा है और ऊपर की ओर खींच रहा है, और शरीर जो है वो एकदम जैसे सीधा होने लगा और थोड़ा सा उड्डयन बंद की तरह से जो है वो स्थिति बनने लगी।
हम्म
और फिर थोड़ा ये स्थिति तो बनी रही, और वो जो कंपन था या जो मूवमेंट था रीढ़ की हड्डी में, वो गुरुजी हृदय चक्र तक थोड़ा सा पहुंच करके फिर वो रुक गया वहाँ पर। और थोड़ी देर हृदय चक्र पे बना रहा, वो शांत सा हो गया वहाँ पर। फिर उसके बाद एक दो मिनट के बाद फिर से वो कंपन जो है बढ़ा और बढ़ने के बाद वो गले के क्षेत्र तक जो है वो पहुंच गया। और जब गुरुजी आपने जो है कंठ चक्र पे जो भी वो शक्तिपात किया तो गले के क्षेत्र पे जो दबाव था, वो जो बना हुआ था उस समय, वो दबाव एकदम टाइट ऐसा सा रहा जैसे जकड़न सी वहाँ पर हो रही है, और वो काफ़ी देर तक जकड़न बनी रही। और फिर अचानक जैसे लगा कि उस जकड़न के में से कोई चीज़ ऊपर की ओर बढ़ रही है, और बढ़ने के बाद वो यहाँ गर्दन के पीछे यहाँ तक ये जो हड्डी का भाग उभरा होता है वहाँ तक जो है वो पहुँच गई। और उस जगह पे गुरुजी ऐसा लगा मुझे कि इस इस प्रक्रिया में लगभग मुझे लगता है चार पाँच मिनट ये प्रक्रिया बनी रही। और थोड़ा सा गर्दन के क्षेत्र में दर्द भी हो रहा था, थोड़ा दबाव महसूस हो रहा था। फिर उसके बाद मैं ध्यान करता रहा तो वो जो ऊर्जा थी, वो जो गति थी उसकी, वो अंदर की तरफ जो है वो गुरुजी मुड़ गई।
हम्म।
अंदर की तरफ हम ये कह सकते हैं कि जैसे इस पूरे सिर के में सेंटर पार्ट यदि निकाला जाए तो उस जगह पर बीच में जैसे पीनियल ग्लैंड की जहाँ लोकेशन होती है, तो उस जगह पर वो कस के जो है दबाव बनाने लगी।
अच्छा अच्छा।
और उस ड्यूरेशन में गुरुजी ऐसा हो रहा था कि वो दांत मेरा जो है वो ऐसे भिज सा गया था, दांत जी दांत भिज गया था और एक प्रेशर यहाँ से पड़ रहा था और एक सेंटर पे प्रेशर पड़ रहा था उस पे जो है पीनियल ग्लैंड वाली सेंटर लोकेशन पे, और यहाँ से भी इस जगह से प्रेशर पड़ रहा था।
दोनों जबड़े, दो जबड़े चिपक गए। जी।
तो वो दांत की स्थिति कुछ ऐसी हो गई थी कि मतलब मुंह नहीं खोल पा रहा था और वो प्रेशर करीब पाँच सात मिनट तक बना रहा। और उसके बाद वो प्रेशर थोड़ा सा गुरुजी वो आगे की तरफ इस जगह पर भी दबाव डालने लगा वो प्रेशर। तो इस पूरी प्रक्रिया में करीब गुरुजी हम लगता है आधा पौन पौन घंटा या एक घंटा भी हो सकता है गुरुजी हो गया हो। और वो दबाव उसके बाद फिर ये महसूसता हुई, ध्यान जब ख़त्म किया तो उसके बाद भी गुरुजी अंदर तालू में कह सकते हैं, तालू के पीछे के हिस्से पे हार्ड पैलेट जो होता है उस पे पीछे के हिस्से से लगातार जो है वो दबाव टक्कर जो है वो पूरे समय बनी रही और अभी भी महसूस होती है। और इस जगह पर आज्ञा चक्र की स्थिति पे यहाँ पर भी अंदर से जैसे कोई जो है वो टक्कर मार रहा है तो ये महसूसता उसके बाद से बनी हुई है। कभी कभी रीढ़ की हड्डी में भी जलन या गर्म सा महसूस होता है। बहुत ज़्यादा गर्माहट नहीं लगती, लेकिन कभी कभी महसूस होता है। या दोबारा से जब कल रात में भी ध्यान पे बैठे या सुबह बैठे तो वो एकदम से उड्डियान बंद जो है वो ये प्रक्रिया जब ध्यान में दस पंद्रह बीस तीस मिनट बैठ जाते हैं तब उसके बाद वो प्रक्रिया जो है वो दोबारा से शुरू होती है और वो वही प्रक्रिया दोहराती है और यहाँ तक जो है वो आ, सिर के पीछे तक जो है वो आती है।
जी, आपने जैसा कि शुरू में बताया कि आपके मूलाधार में गर्म हुआ, फिर थोड़ा वो गर्मी से ऊपर चढ़ी और आपका उड्डियान बनने लगा। तो ये जो उड्डियान बंद अपने आप लगता है वो Kundalini के कारण ही लगता है। आ, उससे क्या होता है, जब अपने आप लगता है तो Kundalini को थोड़ी सहायता मिलती है, प्राणों का दबाव मूलाधार चक्र पर बढ़ता है तो Kundalini को ऊर्ध्व होने में थोड़ी सहायता मिलती है। आपने ये भी बताया कि शायद थोड़ा यानी किसी चक्र पर रुकी, शायद नाभि या हृदय पर थोड़ी देर थोड़ी थोड़ी देर रुकती रही, ऐसा महसूस होता रहा।
जी।
उसका ये होता है कि, कि जब चक्र क्योंकि जल्दी जल्दी से साधना आपकी आगे की ओर बढ़ रही थी और हम बढ़ाने में लगे हुए थे, यानी आपकी सहायता कर रहे थे, तो ये जो चक्र का यहाँ पर होता है तो यहाँ क्या कहना चाहिए कि उसका सूक्ष्मता का भिन्नता, सूक्ष्मता का थोड़ा अंतर होता है। दूसरे यहाँ पर एक विशेष प्रकार की सिद्धियाँ शक्तियाँ भी होती हैं। ऐसा समझना चाहिए कि चक्र को और शुद्ध करके और उसका विकास कर रही थी, तो कार्य तो बराबर वो कर रही थी, लेकिन आपको ऐसा महसूस होता था कि यहीं रुक गई। होता क्या है कि चक्र में जब ये सूक्ष्मता का यानी घनत्व का औसत में फ़र्क होता है तो अगले यानी कम सूक्ष्म जगह में उसको क्षेत्र में जाना पड़ता। हमारा कहने का मतलब जैसे जैसे वो आगे बढ़ती है तो सूक्ष्मता कम होने लगती है, व्यापकता बढ़ने लगती है। जितनी व्यापकता बढ़ेगी यानी क्षेत्र की सूक्ष्म जगत में, तो उतनी उसे शुद्धता भी चाहिए। तो उस शुद्धता को धीरे धीरे वो बढ़ा रही थी, तो ऐसा अनुभूति आपको हुई होगी कि ये ठहर गई, ठहर नहीं गई, बल्कि वो अपनी व्यापकता बढ़ा रही है और शुद्धता को बढ़ बढ़ा रही है। तो और फिर जब अगले चक्र, एक चक्र से अगले चक्र को कोई मतलब जब ये Kundalini गति करती है तो ऐसा लगता है कि बड़ी जल्दी पहुंच गई, लेकिन चक्र में शुरुआत में और फिर ठहर जाती है। वो ठहरने का यही है कि चक्र का विकास क्रम कर रही होती है, तो इसलिए आपको अनुभूति हो रही हो, होती है, हो सभी को होती है।
Thanks for watching. Remember to like, comment and subscribe.